Hello everyone, welcome to BrainShocks। मेरा नाम रजत है और इस वीडियो सीरीज में हम कर रहे हैं GATE Engg Maths के previous year questions all branches. हर वीडियो में हम पाँच क्वेश्चंस करते हैं। हमारा टॉपिक अभी चल रहा है Limit Continuity and Differentiability। तो फर्स्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, consider the function f x is equal to mod x cube where x is real, then function f x at x is equal to zero is continuous but not differentiable, once differentiable but not twice, twice differentiable but not thrice, और थ्री थ्राइस डिफरेंशिएबल। ठीक है, ये आना चाहिए था। तो जो हमारा फंक्शन है एफ एक्स क्या है, मोड ऑफ एक्स क्यूब। ठीक है, अगर हम एक्स क्यूब का ग्राफ बनाएँ वो इस तरीके से बनता है नॉर्मली। ठीक है, एक्स क्यूब का, बट मोड आ गया तो नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा। ठीक है, अगर इसको मैं डिवाइड करूं कि x ग्रेटर देन जीरो के लिए तो एक्स क्यूब ही आ जाएगा, तो मोड का कोई मतलब ही नहीं है, पॉजिटिव ही आएगा। जब x लेस देन जीरो है ये आएगा माइनस एक्स क्यूब। ठीक है, x के लिए नेगेटिव होगी, एक्स क्यूब नेगेटिव और नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव ना, पॉजिटिव रिटर्न करेगा। जीरो होगा जब x is equal to zero. ठीक है, अब कंटिन्यूस तो है ही, ठीक है, हर पॉइंट पे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, तो ऑप्शन ए पॉसिबल है अभी तक। ठीक है, अब हम देखते हैं कि डिफरेंशिएबल है कि नहीं। अगर मैं एफ डैश एक्स करूंगा तो three x square x greater than zero के लिए, minus three x square x less than zero के लिए, और zero x is equal to zero के लिए। ठीक है, अब देखो x ग्रेटर देन जीरो पे, जस्ट जीरो से ग्रेटर देन पे इसकी वैल्यू जीरो आएगी, और जीरो से थोड़ा सा कम पे भी जीरो है, और जीरो पे वैल्यू भी जीरो, मतलब फर्स्ट डिफरेंशिएबल जो है कंटिन्यूस है, मतलब ये एग्जिस्ट कर रहा है। ठीक है, तो ऑप्शन ए गलत हो जाएगा। अब हम फिर देखेंगे दूसरी बार डेरिवेटिव करेंगे कि वंस तो है तो सेकंड ऑप्शन ठीक हो सकता है। दूसरी बार मैंने डेरिवेटिव किया तो मेरा आया six x, x greater than zero, minus six x, x less than zero और zero x is equal to zero. ठीक है, अभी भी अगर मैं इसका देखूं कि x is equal to zero के आसपास देखो ना, राइट हैंड डेरिवेटिव देखेंगे सिक्स एक्स है, मतलब जीरो पुट करूंगा तो जीरो आ जाएगा। लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव देखूंगा x के लिए जीरो पुट करूंगा तो जीरो आ जाएगा। ठीक है, तो left hand derivative is equal to right hand derivative, तो डबल डिफरेंशिएशन भी एग्जिस्ट कर रहा है, तो बी भी गलत हो गया। ट्रिपल डेरिवेटिव देखते हैं। ट्रिपल डेरिवेटिव अगर करूंगा मान लो मैं कि यहाँ पे तो सिक्स आ गया, x ग्रेटर देन जीरो, ठीक है, यहाँ माइनस सिक्स आ गया, x लेस देन जीरो। देखो यहाँ पे डिफरेंस आ गया ना, राइट हैंड डेरिवेटिव जो है जीरो के around right hand side derivative जो आ रहा है हमारा डिफरेंशिएशन आ रहा है सिक्स, यहाँ पे माइनस सिक्स, तो दोनों सेम है ही नहीं, इक्वल है ही नहीं, तो मतलब यहाँ पॉसिबल ही नहीं है। ठीक है, तो ट्वाइस डिफरेंशिएबल आएगा, not thrice. ठीक है, तो ये हमारा एफ एक्स बनेगा और इसका जो फर्स्ट डेरिवेटिव बनेगा वो किस तरीके से बनेगा, ठीक है, क्या है, थ्री एक्स स्क्वायर है जब एक्स ग्रेटर देन जीरो है, यानी कि इस तरीके से, और माइनस थ्री एक्स स्क्वायर है जब नेगेटिव है, ठीक है, तो इस तरीके से, क्योंकि देखो जब इस साइड जो है हमारा स्लोप नेगेटिव ही आएगी, तो देखो ये नेगेटिव है, और इस साइड देखो स्लोप पॉजिटिव है किसी पॉइंट पे, तो ये देखो पॉजिटिव है, और जीरो पे देखो स्लोप जीरो है तो जीरो है, ठीक है। ये हमारा आ गया एफ डैश एक्स। और एफ डबल डैश एक्स किस तरीके से आ जाएगा, वो आ जाएगा minus six, minus six x जब एक्स लेस देन जीरो है, और सिक्स एक्स जब एक्स ग्रेटर देन जीरो, ये है हमारा डबल डैश एक्स, ठीक है। अब ये मोड आ गया ना सिंपल एक्स का, एक्स का मोड आ गया बेसिकली सिक्स एक्स का मोड, तो यहाँ पे शार्प एज आ गया तो डिफरेंशिएबल है ही नहीं, ठीक है, तो एक दो बार डिफरेंशिएबल है बस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the value of limit x approaches to pi by four cos x minus sine x divide by x minus pi by four, ठीक है, इसकी वैल्यू क्या आएगी। सबसे पहले अगर मैं पाई बाय फोर पुट करता हूँ तो क्या ये cos pi by four one by root two, sine pi by four one by root two, नीचे भी वन बाय सॉरी एक्स की वैल्यू है pi by four minus pi by four, क्या जीरो बाई जीरो फोर बन रही है ना, तो मैं सिंपल एल हॉस्पिटल रूल लगा देता हूँ, कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स आ जाएगा, साइन एक्स का कॉस एक्स डिवाइडेड बाय क्या आ जाएगा वन, ठीक है। अब पुट कर दो वैल्यू, तो साइन पाई बाय फोर वो one by root two minus ये भी वन बाई रूट टू, तो ये minus two by root two, तो माइनस रूट टू, ठीक है। तो ऑप्शन इसको अगर कुछ अलग कुछ सीखना हो, ठीक है, यहाँ तो नहीं, चलो यहाँ तो यही आसान है, काम आ जाएगा कि अगर cos x minus sine x को हम बन, या तो बना सकते हैं कि a cos x plus theta या a sine x plus theta बनाना हो तो, तो उसके लिए क्या करना पड़ता है हमें, जो बेसिकली कोई भी a cos theta plus b sine theta हो, या चलो एक्स लिख लेते हैं, उसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं ए कोई कांस्टेंट है कॉस एक्स प्लस थीटा या फिर a sine x plus theta नहीं, दूस, कोई दूसरा एंगल होगा फाइव, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना हमें, आ, सबसे पहले इसके जो एम्पलीट्यूड इसका under root a square plus b square से मल्टीप्लाई या डिवाइड करेंगे, यहाँ पे वन है यहाँ पे माइनस वन है, तो रूट टू से मल्टीप्लाई रूट टू से divide, cos x minus sine x, ठीक है। तो रूट टू बाहर है तो one by root two cos x minus one by root two sine x, ठीक है, अब वन बाई रूट टू को मैं कॉस पाई बाय फोर या साइन पाई बाय फोर लिख सकता हूँ। ठीक है, तो इस तरीके से हमें क्या करना है कि अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ sine pi by four cos x, यहाँ पे मैं दूसरा लिखूंगा cos pi by four sine x. ठीक है, अब ये sine A cos B minus cos A sine B का फॉर्मूला बन गया, तो ये बन गया sine pi by four minus x. ठीक है, इसको थोड़ा रीअरेंज करोगे, माइनस बाहर निकाल दोगे, x minus pi by four. ठीक है, तो ये कहीं ना कहीं काम आएगा आपके। और जब ऊपर न्यूमरेटर में ये बन गया तो sine x minus pi by four, नीचे भी x minus pi by four है, तो वो तो वन ही आ गया, बचा क्या, माइनस रूट टू। ठीक है, बट ये इस क्वेश्चन में करने की जरूरत नहीं है, ये सिर्फ कहीं काम आएगा किसी और टेक्निकल सब्जेक्ट्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है value of limit x approach to eight x की power one by three minus two divide by x minus eight. ये भी सिंपल है, एक्स की वैल्यू एट पुट करोगे तो एट का cube root two, two minus two divide by eight minus eight, zero by zero form बन गई। चुपचाप एल हॉस्पिटल रूल लगा दो। अ, इसका डिफरेंशिएशन करूंगा one by three x, one by three minus one minus two by three, और कुछ नहीं बचा ना, नीचे वन बचा। अब यहाँ पे वैल्यू पुट करो एट, तो एट की power minus two by three. ठीक है, इसको इस तरीके से भी कर सकते हो कि अच्छा एट होता है टू की power three minus two by three, तो पावर मल्टीप्लाई होगी। ठीक है, तो टू की पावर माइनस टू ही बच गई ना, three into minus two by three, तो टू की पावर टू नीचे आ जाएगा और टू की पावर टू फोर होता है और फोर इंटू थ्री ट्वेल्व होता है। ठीक है, ऑप्शन बी। और एक नई चीज़ करनी हो इसमें अलग कि x की पावर वन बाई थ्री है माइनस टू, मैं इसको x को लिख सकता हूँ x की पावर वन बाई थ्री का क्यूब माइनस एट, तो ये a cube minus b cube का फॉर्मूला लगा सकता हूँ यहाँ पे, x की power one by three minus two divided by x की power one by three minus two, और sorry a cube minus b cube, a minus b a square यानी x की power two by three plus a b plus b square. ठीक है, तो ये कैंसिल हो गया, x की वैल्यू पुट कर दो एट, एट की power two by three plus two, eight की power one by three plus four. ठीक है, एट की पावर टू बाई थ्री ये आ जाएगा फोर। ठीक है, या तो एट का क्यूब रूट कर दो पहले, टू आ जाएगा, फिर उसका स्क्वायर कर दो, टू का स्क्वायर फोर, फिर एट का cube root two, two into two four, four यहाँ पे है ही, तो वन बाई ट्वेल्व। ठीक है, तो एक नया फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, a cube minus b cube is a minus b into a square plus a b plus b square. ठीक है, Next question, limit x approaches to infinite x minus sine x divide by x plus cos x, ठीक है। तो इसमें हम क्या कर सकते हैं कि limit x approaches to infinite x minus sine x divided by x plus cos x, ठीक है। इसमें देखो जो x है इनफाइनाइट है तो मैं इस ऊपर और नीचे x से डिवाइड कर देता हूँ ना, जहाँ भी मोस्टली जैसे क्वेश्चन में x को इनफाइनाइट आता है तो डिनोमिनेटर में ले जाओ ताकि वन बाई कोई, कोई finite value divide by infinite वो जीरो हो जाए, है ना। जब मैं x को इनफाइनाइट अप्रोच करूंगा, अब देखो साइन x तो हमेशा वन और माइनस वन और वन के बीच में रहेगा, तो ये कुछ फाइनाइट छोटी सी वैल्यू आएगी, नीचे इनफाइनाइट है तो ये जीरो को अप्रोच कर लेगा जब x इनफाइनाइट को अप्रोच कर रहा है, ठीक है। तो ये जीरो आ जाएगा, यहाँ पे भी cos x by x भी जीरो, तो ऑप्शन हमारा बचा वन, ठीक है। थर्टी फाइव लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, बहुत ही आसान है। Given y is equal to x square plus two x plus ten, the value of dy by dx x is equal to one is equal to, बस dy by dx कर दो, ठीक है। तो टू एक्स प्लस टू, अब इसकी value x is equal to one पे तो two into one plus two, two plus two four, ठीक है। तो बहुत ही आसान सवाल है, ऐसे सवाल आप पेपर में गलत करना अफोर्ड नहीं कर सकते हो, ठीक है। ये चीज़ हमेशा ध्यान रखो। और हमारे पांच क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं इस वीडियो के। किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो तो नीचे कमेंट कर सकते हो, नहीं तो Telegram Group पे पूछ लेना। और वीडियोस कुछ सीखा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.